नमस्कार दोस्तों, मैं Pratham Shingari आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि डॉक्टर खादर वली जी की जो millets डाइट है उससे रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो हैं वो कैसे Cure हो सकती हैं, जैसे कि अस्थमा हो गया, T B, tuberculosis, pneumonia और साइनसाइटिस, sinus की प्रॉब्लम। अगर आपका नाक बंद रहता है आपका, तो आपको सांस लेने में रात को तकलीफ़ होती है, बहुत प्रॉब्लम आती है, नींद भी नहीं आती कई लोगों को। इन सभी चीज़ों पे हम बात करेंगे, तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि ये प्रॉब्लम्स क्यों होती हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी होंगी तो उसमें मैंने ग्लूटेन इंटॉलरेंस के बारे में बताया है। दोस्तों, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ आप एक बार देख लें उसे। ग्लूटेन इंटॉलरेंस से हमें काफ़ी साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि इन रूप में आते हैं बाहर, जैसे अस्थमा है, sinus की प्रॉब्लम हो गई। तो हम लोग कहते हैं कि हमें तो ग्लूटेन से कोई एलर्जी नहीं है, वीट से कोई एलर्जी नहीं है। तो दोस्तों, जिन लोगों को sinus है, अस्थमा है, तो उनको एलर्जी ही है, तभी ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं, क्योंकि और कुछ तो वो गलत खा नहीं रहे जिससे वो प्रॉब्लम्स होंगी। दोस्तों, सबसे मेजर कारण जो यही है ग्लूटेन, चाहे आप वीट बोल लें उसे, क्योंकि वीट में ही ग्लूटेन पाया जाता है। दोस्तों, आपको मैंने कारण बता दिया है, इसका रीज़न बता दिया है कि ये जो रेस्पिरेटरी रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो क्यों होती हैं, millets किस तरीके से खाने हैं। और आपको मैं बता दूं कि हम पांच millets पे फोकस करते हैं और उन पांच millets का नाम है foxtail millet, barnyard millet, kodo millet, little millet and brown top millet. Doctor Khader Vali ji ने हमें बताए हैं कि जो अलग-अलग बीमारियों के लिए अलग-अलग प्रोटोकॉल्स हैं millets की, तो हमें millets यही रहेंगे, लेकिन जो किस दिन कौन सा मिलेट खाना है, कितने दिन खाना है, वो बदलेगा सिर्फ। और आज मैं आपको बताऊंगा कि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स के लिए जो ये पांच millets हैं, ये कौन सा मिलेट कितने दिन खाना है। तो दोस्तों, जो फॉक्सटेल मिलेट है वो आपको तीन दिन खाना है। तो उसके बाद में ब्राउन टॉप मिलेट आपको तीन दिन खाना है, लिटिल मिलेट एक दिन खाना है, कोडो मिलेट एक दिन खाना है और बार्नयार्ड एक दिन खाना है। तो इसके बाद में आपको साइकिल को फिर से रिपीट करना है। और दोस्तों, जो सुबह आपको उठकर कषायम लेने हैं खाली पेट, वो है जिंजर का, ऑर्गेनिक टर्मरिक पाउडर का, नीम लीव्स का, कड़ी लीव्स का, गिलोय लीव्स का। दोस्तों, ये चार पांच चीज़ें हैं और इनको आपको मिक्स नहीं करना। एक हफ्ते में एक चीज़ का जो है कषायम लेना है। चाहे आप ऑर्गेनिक टर्मरिक पाउडर से शुरू कर लें, चाहे आप जिंजर से शुरू कर लें, चाहे आप नीम लीव से शुरू कर लें, आपकी मर्ज़ी है। और आपको सुबह उठकर खाली पेट कोकोनट ऑयल या ग्राउंडनट ऑयल या सैफ्लावर ऑयल या नाइजर सीड्स ऑयल, इन इनमें से किसी भी एक ऑयल का आपको टू थ्री स्पून्स खाली पेट लेने हैं। और चाहे आप कषायम पहले ले लें, चाहे ऑयल पहले ले लें, एक ध्यान रखिएगा कि इन दोनों में थर्टी मिनट्स का गैप होना चाहिए। जो ऑयल हैं ये भी मिक्स नहीं करने, एक हफ्ते में एक ही ऑयल को यूज़ करना है, उसके बाद में नेक्स्ट ऑयल पे शिफ्ट हो जाना है और ये साइकिल को रिपीट करना है। इसी तरह कषायम्स में है और इसी तरह ही जो millets हैं उसमें है। और दोस्तों क्या चीज़ें नहीं खानी वो आप जान लें। आपको वीट जो गेहूं है वो नहीं खानी, चाहे उसके प्रोडक्ट्स हों, रोटी, पास्ता, मैगी, नूडल्स कुछ भी हो जाएं, रस बिस्किट ये भी नहीं खाने। आपको राइस नहीं खाने, चावल। तो आपको एनिमल प्रोडक्ट्स नहीं लेने, जैसे कि नॉनवेज हो गया, एग हो गए, मीट, मछली, अंडा, कुछ भी नहीं। आपको डेयरी प्रोडक्ट्स नहीं खाने, और जैसे कि मिल्क हो गया, दूध, पनीर, लस्सी, छाछ, दही, ये नहीं आपको लेने। और आपको अगर देसी गाय का दूध मिलता है तो उसके आप दही जमा सकते हैं और वो आप खा सकते हैं, डायरेक्ट मिल्क वो भी नहीं पीना। और दोस्तों इस डाइट में सिर्फ इतना ही था, और आप एक बार इसे ट्राई करके देखें। और millets जो हैं वो आपको अनपॉलिश्ड ही लेने हैं, पॉलिश्ड millets का कोई बेनिफिट नहीं है हमारी बॉडी के लिए, और आप अनपॉलिश्ड ही लेना, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। बाज़ार में जो हैं वो पॉलिश्ड millets ही मिलते हैं मेजॉरिटी में, लेकिन अनपॉलिश्ड ढूंढने बहुत ही मुश्किल है दोस्तों, तो आप अनपॉलिश्ड ही यूज़ करना। और दोस्तों जो ऑयल्स हैं वो कोल्ड प्रेस्ड ही होने चाहिए, नॉर्मल ऑयल जो हम यूज़ करते हैं वो नहीं होने चाहिए, जो कोल्ड प्रेस्ड हैं आपको वही यूज़ करने हैं। दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूं कि अगर आपको अपने एरिया में millets नहीं मिल रहे, unpolished millets, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको millets की होम डिलीवरी मिल जाएगी और वो unpolished millets होंगे। और दोस्तों मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। Thank you.